असलाब लेक्म अचब टॉपी। का नहुँन उपहुत असान और सिंपल सा टॉपिक है जिसे हम देखेंगे कि मुभमन कैसे होती है प्लांट के पार्ट की external stream créneumuz लाई की वरह सै अज़िजह कि पैक्षान है कि external stream Hilary की वरह से plant के parts का move करना they are called paratonic movement है इसके मर पस आगे further types है जैसे के tropic movement जो tropic word है ये derive किये गए एक Greek वर्से tropas और tropas का लफजी मतलब बतर turn होना turn उसकी तरफ turn होना किसी body parts के किसी के तरफ जुक जाना they are called tropic movement है जैसे यहाँ पर movement होगी curvature of organs toward या away of stream उलाई जो stream उलाए है उसकी तरफ move करना या उससे away move करना organs का curvature form है इसको नाम देते हैं त्यार को tropic movement है इसके मार पस आगे further five types है एक है phototrophism, chemotrophism, hydrotrophism, geotrophism और thigmotrophism अब photo का मतलब होता light, chemo का मतलब होता chemical, hydro का मतलब होता water geo का मतलब होता gravity और thigmotrophism, touch अगर मैं कहता हूँ, the movement of parts of plant in response to stimuli of light light की वरा से movement होना या इसको फोटो ट्रोफीजम है जैसे stem जो और से वो move करती है टूर लाइट यह positive to phototrophism होगा और roots जो और से वो away जाती है light के यह negative phototrophism होगा chemotrophism, the movement of parts of plant in response to stimuli of chemicals वो ही line जो यहाँ पे लिखिया है, यही copy paste यहाँ पे करनी है, सिरफ chemical लगा देना है तो फंजाई की जो हाइफी है, chemical की तरफ move करना, chemotrophism है हाइडरोट्रोफीजम है अगर the movement of parts of plant in response to stimuli of water वो ही चीज़ यहाँ पे copy paste करनी है, सिरफ water आ जाजएगा जैसे roots जमीन के नीचे जाती है, water की तरफ, यह positive hydrotrophism है जो stem होती है, वो बाहर की तरफ होती है, पानी से away होती है यह negative hydrotrophism है geotrophism है, same way the movement of parts of plant in response to stream of gravity gravity के लहाँ से, जैसे roots move करती है gravity के लहाँ से तो क्या होगा, geotrophism है और जो तना होता है, वो बाहर की तरफ होता है, वो जमीन के नीचे की तरफ नहीं जा रहा होता है इस इसको कहते हैं कि away from gravity है यह negative hydrotrophism है thigmotrophism, the movement of parts of plant in response to stream alive touch वो ही line सारी यहाँ पे लिगें, सिरफ टच आजएगा जैसे कि अकसर जो आपने बेलें देखी है, वो दवार के साथ चिपक चिपक कर ऊपर की तरफ मूव करती है या कोई आप यह करें, बांस के साथ वो लग कर ऊपर की तरफ मूव करती है तो climbing of white zones example वो कहा है, thigmotrophism जो टच की मदद से मूव कर रही होती है इसे तरफ जो paratronic movement है, इसके अंदे एक टाइप आती है नास्टिक movement नास्टिक movement मेरे बचे एक ऐसी movement जो non-directional movement है, प्लांट के parts की मैं यह याद रखिएगा external stream उलाई की वरह से, external stream उलाई की वरह से होगी इसका आगी दो टाइप्स है, एक है niktinastik और एक है heptonastik सब वो differential growth करें, उसको हम नाम देंगे दियार को niktinastik है, दो टाइप से इसकी photonastik और थर्मो नास्टिक देखें, differential growth कैसे होती है, opening और closing कैसे होती है, आप तको मैं बता रहे लगा, फोटो नास्टिक क्या होता movement of parts of plant due to photo period, photo का मताब photo period, तो इसमें opening and closing जो flowers की होती है, ओर control होती है photo period के जिरे से, और photo period के वरा से जो movement होगी, plant के parts की दियर करो photo नास्टिक है, जैसा रेसे सरदियों में पूल किलते हैं, गर्मी में गर्मी वाले cycle है उसको कहते है photo period तो photo period के वरसे opening और closing होना flower की दियार cold फोटो नास्ट्री है थर्मो नास्ट्री में मेरे बच्छे movement होना parts और plant की due to temperature है जैसे tulip जो टूलिप का flower है यह rapid close करता है रात को rapid close करना रात को temperature की कम होने की वरसे यह thermonastry है हेप्टोनास्टिक मूवमेंट मेरे याद देखिए कि मूवमेंट और पार्ट तो है ड्यू टू कॉंटक्ट है जब कोई चीज टच होगी तो वह फोरन बंद हो जगा जैसे आपने नाम सुना वीनेस फ्लाइट ट्रैप ये एक प्लांट है इंसेक्टिवोरस तो जब एक आपके सामने वह लेक्चर आ जाएगा ओके बड़ा अप्लोडेट आप सिरह नाम लेकिया अली अकैडमी लेक्चर आ जाएगा ओके बड़ा अल्लाहाफीस